हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel educated भारत में। दोस्तों आज हम economics के वन लाइनर क्वेश्चंस देखने वाले हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, टॉप 100 क्वेश्चंस देखेंगे। देखिए दोस्तों, आपको आवाज़ थोड़ी डिस्टर्ब कर सकती है, काम चल रहा है मेरे घर में, इसलिए बहुत ज़्यादा साउंड इफेक्ट हो रहा है, कुछ कंस्ट्रक्शन का काम है, तो इसलिए प्लीज़ थोड़ा एडजस्ट कर लीजिएगा। बाकी हमें एग्जाम के लिए वन लाइनर क्वेश्चंस देखने हैं, टॉप 100 है, तो पूरे के पूरे कवर करने के लिए हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इसका PDF आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से Telegram Channel को ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मिश्रित अर्थव्यवस्था। भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था है। मिश्रित अर्थव्यवस्था का क्या अर्थ है? तो सही आंसर हो जाएगा सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र का साथ होना मिश्रित अर्थव्यवस्था होती है। आर्थिक दृष्टि से भारत कैसा देश है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर हो जाएगा विकासशील। जो हमारा भारत देश है वो कैसा है? विकासशील है, अभी विकसित नहीं हुआ है। आर्थिक वृद्धि का आधार क्या होता है? तो सही आंसर है उत्पादन या प्रोडक्शन आर्थिक वृद्धि का आधार होता है। उत्पादन का सबसे गतिशील कारक कौन सा होता है? तो सही आंसर हो जाएगा पूंजी उत्पादन का सबसे गतिशील कारक होता है। भारतीय अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र में क्या आता है? तो सही आंसर हो जाएगा कृषि। देखिए कई बार पूछा गया है कि प्राथमिक क्षेत्र में क्या आता है, तो कृषि आती है। भारतीय अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र में क्या आता है? तो उद्योग, बिजली एवं निर्माण कार्य, ये सभी द्वितीय क्षेत्र में आते हैं। इसके बाद व्यापार, परिवहन, संचार एवं सेवा भारतीय अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में आते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा तृतीय क्षेत्र में। ठीक है, कौन से? तो आपको ये तीनों क्षेत्र याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सही आंसर हो जाएगा एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। लगातार बढ़ती कीमतों की प्रक्रिया कहलाती है, तो सही आंसर है मुद्रास्फीति। ठीक है, लगातार अगर कीमत बढ़ रही है तो उसे मुद्रास्फीति कहा जाता है। नेक्स्ट, बंद अर्थव्यवस्था का अर्थ होता है, तो सही आंसर हो जाएगा आयात निर्यात बंद होना, मतलब एक्सपोर्ट इंपोर्ट बंद हो जाना बंद अर्थव्यवस्था होती है। सर्वोदय योजना के संस्थापक कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, करेक्ट आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण सर्वोदय योजना के संस्थापक थे। भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान किसने लगाया था? तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी के द्वारा सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया गया था। भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसे माना जाता है? तो सही आंसर है डॉक्टर मनमोहन सिंह को उदारीकरण का अग्रदूत माना जाता है भारतीय अर्थव्यवस्था के। भारत में मुद्रास्फीति की गणना किस पर आधारित है? सही आंसर हो जाएगा थोक मूल्य सूचकांक पर आधारित है मुद्रास्फीति की गणना। नेक्स्ट, भारतीय अर्थव्यवस्था में कौन से क्षेत्र की हिस्सेदारी सकल राष्ट्रीय उत्पाद में सबसे अधिक है? तो सही आंसर हो जाएगा तृतीय क्षेत्र। देखिए ये क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद में सबसे ज्यादा हिस्सेदारी किसकी है, तो जो तीसरा क्षेत्र है तृतीय क्षेत्र, उसकी हिस्सेदारी सबसे ज्यादा है। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? सही आंसर हो जाएगा हैदराबाद में। ठीक है, कहाँ स्थित है? तो हैदराबाद में। भारत की मौद्रिक नीति को कौन सी संस्था नियंत्रित करती है? सही आंसर हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक। ठीक है, भारतीय रिजर्व बैंक जो आरबीआई है वो भारत में मौद्रिक नीति को नियंत्रित करती है। भारत में प्रथम निश्चित पूंजी बैंक कौन सा है? तो सही आंसर होगा बैंक ऑफ हिंदुस्तान। ठीक है, बैंक ऑफ हिंदुस्तान का नाम भी याद रखना है, पूछा जाता है। वर्ष 1955 में इंपीरियल बैंक का राष्ट्रीयकरण कर किस बैंक की स्थापना की गई थी? देखिए most important question, State Bank of India SBI का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पहले एसबीआई का क्या नाम था? इंपीरियल बैंक, और बाद में इसका नाम हो गया था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अब भारत का पहला बैंक कौन सा है जिसे आईएसओ से प्रमाणित किया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा केनरा बैंक है पहला जिसे आईएसओ से प्रमाणित किया गया है। मंडाडिया और तेजाड़िया शब्दावली किससे संबंधित है? तो ये शेयर मार्केट से, ठीक है, शेयर बाजार से संबंधित शब्दावली है। भारत में बेरोजगारों की समस्या मूलतः किस प्रकार की है? तो संरचनात्मक। ठीक है, भारत में बेरोजगारों की समस्या संरचनात्मक है। नेक्स्ट, भारतीय विदेश व्यापार संस्थान कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा नई दिल्ली में। भारतीय विदेश व्यापार संस्थान नई दिल्ली में स्थित है। मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करे, यह परिभाषा किस अर्थशास्त्री के द्वारा दी गई है? तो ये वाकर के द्वारा। ठीक है, वाकर एक अर्थशास्त्री थे, उनके द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया है। मेक इन इंडिया अभियान भारत को क्या बनाने के लिए शुरू किया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा विनिर्माण हब। ठीक है, मेक इन इंडिया अभियान भारत को विनिर्माण हब बनाने के लिए स्टार्ट किया गया है। अर्थशास्त्र में ग्रेशम नियम का संबंध किससे है? तो सही आंसर हो जाएगा मुद्रा के संचालन से ग्रेशम नियम का संबंध है अर्थशास्त्र में। उपभोक्ता की बचत का सिद्धांत किसने दिया? तो सही आंसर होगा अल्फ्रेड मार्शल ने उपभोक्ता की बचत का सिद्धांत दिया है। बिग पुश सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? तो रॉडन ने बिग पुश सिद्धांत दिया है। भारत में सर्वाधिक शहरीकरण वाला राज्य कौन सा है? तो सही आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र भारत में सर्वाधिक शहरीकरण वाला राज्य है। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? Most important question, correct answer का हो जाएगा 1 जनवरी 1949 को आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था। कागजी मुद्रा जारी करने का पूर्ण अधिकार किसके पास होता है? तो सही आंसर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। देखिए पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि कागजी मुद्रा जारी करने का अधिकार किसके पास है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो मुंबई में है आरबीआई का मुख्यालय। 1 रुपए का नोट कौन जारी करता है? सही आंसर हो जाएगा वित्त मंत्रालय 1 रुपए का नोट जारी करता है।
राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? तो 1952 में राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया था। योजना आयोग का गठन कब हुआ? तो 1950 में योजना आयोग या प्लानिंग कमीशन का गठन किया गया था। भारत का आयात निर्यात बैंक कौन सा है? तो सही आंसर हो जाएगा एग्जिम बैंक भारत का आयात निर्यात बैंक है। मुद्रा स्वयं का निर्माण करती है, ये कथन किसका है? तो क्रोमर के द्वारा मुद्रा स्वयं का निर्माण करती है, ये स्टेटमेंट दिया गया था। भारत की राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत है तो सेवा कर, जो सर्विस टैक्स है वो भारत की राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत है। सस्ती मुद्रा का अर्थ होता है ब्याज की दर कम होना सस्ती मुद्रा का अर्थ है। नरसिम्हा समिति का संबंध किससे है? तो सही आंसर हो जाएगा बैंकिंग सुधार से नरसिम्हा समिति का संबंध है। नेक्स्ट है करेंसी नोट प्रेस कहाँ स्थित है? Most important question, correct answer हो जाएगा नासिक में करेंसी नोट प्रेस स्थित है। संरचनात्मक बेरोजगारी का प्रमुख कारण है तो अपर्याप्त उत्पादन क्षमता संरचनात्मक बेरोजगारी का मुख्य कारण है। भारत की प्रच्छन्न बेरोजगारी सामान्यतः कहाँ दिखाई पड़ती है? तो कृषि क्षेत्र में, ठीक है, कृषि क्षेत्र में प्रच्छन्न बेरोजगारी दिखाई देती है। भारत का पहला मोबाइल बैंक कहाँ स्थापित किया गया? तो सही आंसर हो जाएगा खरगोन, मध्य प्रदेश में भारत का पहला मोबाइल बैंक स्थापित किया गया था। भारत में प्रथम पंचवर्षीय योजना कब से आरंभ की गई? तो 1951 नई दिल्ली से पंचवर्षीय योजना लागू की गई थी। मुद्रा की मात्रा में कमी क्या कहलाती है? सही उत्तर हो जाएगा मुद्रा का संकुचन, ठीक है, मुद्रा की मात्रा में कमी मुद्रा का संकुचन कहलाती है। जिस नीति को देश का केंद्रीय बैंक ऋणात्मक व गुणात्मक उपकरणों के माध्यम से लागू करता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं मौद्रिक नीति, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जब सरकार की आय कम और व्यय ज्यादा होता है तो अर्थव्यवस्था को कहते हैं घाटे की अर्थव्यवस्था, ठीक है। जब सरकार की आय कम होती है और व्यय ज्यादा होता है तो इसे घाटे की अर्थव्यवस्था कहा जाता है। नाबार्ड बैंक का पूरा नाम क्या है? तो राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड का पूरा नाम है। सहकारी साख संगठन का शुभारंभ कब हुआ? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 1904 में सहकारी साख संगठन का शुभारंभ किया गया। जब किसी आवश्यकता को कीमत, समय, स्थान से प्रश्न में तो उसे क्या कहते हैं? ठीक है, जब किसी आवश्यकता को कीमत, समय, स्थान ये तीनों से मापते हैं तो उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं मांग। मूल योजित कर या वैट किसकी सिफारिश पर लागू किया गया था? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समितियां पूछी जाती है। चलैया समिति, ठीक है, चलैया समिति की सिफारिश पर वैट को लागू किया गया था और वैट सबसे पहले हरियाणा में लागू हुआ है, ये भी आपको याद रखना है। वह दर जिस पर कमर्शियल बैंक भारतीय रिजर्व बैंक से रुपए उधार लेता है तो इसे रेपो रेट कहते हैं, ठीक है, रेपो दर या रेपो रेट के नाम से जानी जाती है जब कोई कमर्शियल बैंक RBI से रुपए उधार लेता है।
नेक्स्ट है, जो अर्थव्यवस्था आर्थिक दृष्टि से पूर्णता संपन्न होती है क्या कहलाती है? तो सही आंसर हो जाएगा विकसित अर्थव्यवस्था। जो आर्थिक दृष्टि से पूर्णता संपन्न है वो विकसित अर्थव्यवस्था है। राष्ट्रीय आय के आकलन के लिए देश में कौन सी संस्था कार्यरत है? तो केंद्रीय सांख्यिकीय संस्था राष्ट्रीय आय जो नेशनल इनकम होती है उसके आकलन के लिए ये संस्था कार्यरत है। दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला के इस्पात कारखाने किस पंचवर्षीय योजना के दौरान स्थापित किए गए? तो सही आंसर हो जाएगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो 1956 से 61 तक चली, इसमें दुर्गापुर, भिलाई और राउरकेला के इस्पात कारखाने स्थापित किए गए। अंत्योदय योजना कार्यक्रम किस वर्ष आरंभ हुआ? तो सही आंसर हो जाएगा 1977 से 78 के बीच अंत्योदय योजना कार्यक्रम स्टार्ट हुआ। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? तो 6 अगस्त 1952 को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया। हम नेक्स्ट है सेबी। देखिए सेबी के बारे में बहुत पूछा जाता है, इसकी स्थापना कब हुई है? तो 12 अप्रैल 1988 को सेबी की स्थापना की गई है। प्रथम चरण में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? सही आंसर हो जाएगा 14 बैंकों का। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा गया है। भारतीय जीवन बीमा LIC की स्थापना कब हुई? तो सितंबर 1956 में LIC की स्थापना हुई है। देश में कितनी टकसाल कार्यरत है जहां पर सिक्के बनते हैं? तो सही आंसर हो जाएगी 4 टकसाल कार्यरत है। केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित समिति का नाम है सरकारिया समिति। देखिए समिति से रिलेटेड क्वेश्चन इकोनॉमिक्स में बहुत बनते हैं, तो आपको याद रखना है, सारी समिति एक बार आप पढ़ के चले जाइए। विमुद्रीकरण क्या होता है? पुरानी मुद्रा की जगह नई मुद्रा का जारी करना विमुद्रीकरण कहलाता है। भारत का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा मुंबई स्टॉक एक्सचेंज 1986-87, ये सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। श्वेत पत्र किसे कहते हैं? तो राष्ट्रीय लेखा सांख्यिकी को श्वेत पत्र कहा गया है। ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? तो दुग्ध उत्पादन से संबंधित है ऑपरेशन फ्लड। विश्व बैंक की उदाहरण प्रदान करने वाली खिड़की, विश्व बैंक को उदाहरण प्रदान करने वाली खिड़की किसे कहा जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय विकास संघ। ठीक है, विश्व बैंक की उदाहरण प्रदान करने वाली खिड़की किसे कहा जाता है? तो राष्ट्रीय विकास संघ को कहा जाता है। बैंक वॉश प्रभाव शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो गुन्नार मिडल के द्वारा ये शब्द सबसे पहले प्रयोग किया गया था। भारत में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है। निक्की क्या है? तो टोक्यो स्टॉक एक्सचेंज का शेयर मूल्य सूचकांक है निक्की। ये बहुत पूछा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। राष्ट्रीय विकास एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर की गई? एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, सही आंसर हो जाएगा शिवराम समिति की सिफारिश पर नाबार्ड की स्थापना की गई थी।
कुडनकुलम में नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई थी? तो सही आंसर हो जाएगा रूस। ठीक है, रसिया के सहयोग से नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कुडनकुलम में लगाया जा रहा है, मतलब तमिलनाडु में। देश में जीएसटी का प्रावधान किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत किया जा रहा है? तो सही आंसर है 101वां संविधान संशोधन। देखिए जीएसटी से क्वेश्चन अभी तक बनते हैं, जब से जीएसटी लागू हुआ है 2017 से, तब से लेकर कंटिन्यू ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। गुरु शिष्य परंपरा परियोजना किसके लिए शुरू की गई है? तो हस्तशिल्प के लिए ये परियोजना शुरू की गई है। गिनी गुणांक का प्रयोग किसके लिए किया गया है? तो आय के वितरण की असमानता की माप के लिए गिनी गुणांक का प्रयोग किया गया है। भारत के किस राज्य में शिशु मृत्यु दर सबसे कम है? तो केरल में शिशु मृत्यु दर सबसे कम है। सार्वजनिक क्षेत्र से क्या तात्पर्य है? वाणिज्य एवं व्यापार पर सरकार का स्वामित्व होता है, वो क्षेत्र सार्वजनिक क्षेत्र कहलाता है। भारत में हरित क्रांति किस मामले में सर्वाधिक सफल रही? तो गेहूं और चावल के मामले में हरित क्रांति काफी सफल रही है। ब्याज दर नीति किसके अंतर्गत आती है? तो मौद्रिक नीति के अंतर्गत आती है ब्याज दर नीति। भारत में कर्मचारियों के महंगाई भत्ते का निर्धारण का आधार क्या होता है? तो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक भारत में कर्मचारियों के महंगाई भत्ते के निर्धारण का आधार होता है। महिलाओं की साक्षरता दर सबसे ऊंची किस राज्य में है? करेक्ट आंसर हो जाएगा केरल में सबसे ऊंची साक्षरता दर है महिलाओं की। भारत वर्तमान में विश्व में चीन के पश्चात दूसरी बड़ी जनसंख्या वाला देश है। विश्व में तीसरी बड़ी जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो वो है अमेरिका। नेक्स्ट है, दूसरी पंचवर्षीय योजना का प्रारूप किस अर्थशास्त्री के आर्थिक मॉडल पर आधारित है? तो सही आंसर हो जाएगा पीसी महालनोबिस। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, बहुत बार पूछा गया है कि किस पर जो सेकंड पंचवर्षीय योजना का प्रारूप है वो पीसी महालनोबिस के मॉडल पर आधारित है। ब्रिक्स विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो संघाई में। ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण बैंक की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना यानी कि नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत की गई? तो छठवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत नाबार्ड की स्थापना की गई। अवमूल्यन शब्द का अर्थ क्या होता है? अन्य मुद्रा की तुलना में स्वदेशी मुद्रा को घटाना अवमूल्यन कहलाता है। दलाल स्ट्रीट कहाँ पर स्थित है? तो सही आंसर हो जाएगा मुंबई में। दलाल स्ट्रीट भी पूछा जाता है कहाँ स्थित है, तो मुंबई में। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो 1949 में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था। भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर कौन है? सही आंसर हो जाएगा शक्तिकांत दास। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक घनत्व वाला राज्य कौन सा है?
सही आंसर होगा इसका बिहार। 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश में साक्षरता प्रतिशत अधिकतम है? सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा लक्षद्वीप। देखिए बहुत पूछा जाता है, इस बार तो जनगणना हुई नहीं है तो 2011 की जनगणना से ही क्वेश्चन बन सकते हैं। स्टैगफ्लेशन क्या है? तो मंदी के साथ मुद्रा स्थिति स्टैगफ्लेशन कहलाता है। भारत में गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा पांचवी पंचवर्षीय योजना में यह नारा दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रमुख प्रहरी कौन है? तो अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम FCI अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रमुख प्रहरी है। भारत की विदेशी मुद्रा कोष में सर्वाधिक अंश किसका होता है? तो विदेशी मुद्रा परिसंपत्ति का सर्वाधिक अंश होता है। भारत में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश में। राष्ट्रीय आवास बैंक किसका नियंत्रित उपक्रम है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक का। OTC क्या है? तो भारत का एक शेयर मार्केट है OTC, इसके बारे में भी आपको याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाता है। यहीं पे दोस्तों हमारे सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर दीजिए, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।